Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ मध्य प्रदेश से रिलेटेड खेल पुरस्कार को लेकर के, जिसके अंतर्गत Vikram award, Vishwamitra award, Eklavya award, life time achievement award और प्रभास जोशी अवार्ड दिए जाते हैं। इसके बारे में मैं वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट बस आपको बताऊंगी, दो मिनट में कंप्लीट कर दूंगी। जैसे कि आपका चार मई को एग्जाम है वर्ग दो और तीन का, उसको देखते हुए मैंने आप सबके लिए वीडियो लाया है, इसको देख के जरूर जाइए। तो दोस्तों, जैसा कि जो विक्रम अवार्ड है इसकी शुरुआत उन्नीस सौ नब्बे में हुआ और विश्वामित्र अवार्ड की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ। एकलव्य अवार्ड की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की शुरुआत दो हज़ार दो में हुआ एंड प्रभास जोशी अवार्ड दो हज़ार चौदह से दिया जा रहा है। एंड अब बात करते हैं इन सभी में धनराशि कितना दिया जाता है। तो विक्रम अवार्ड में दो लाख धनराशि पहले एक लाख दिया जाता था एंड विश्वामित्र अवार्ड में दो लाख धनराशि पहले इसमें भी एक लाख दिया जाता था एंड एकलव्य अवार्ड में अब एक लाख दिया जाता है, पहले पचास लाख दिया जाता था, यानी सब में डबल करता जा रहा है। And life time achievement award में भी दो लाख दिया जा रहा है, अब पहले एक लाख दिया जाता था। एंड प्रभास जोशी अवार्ड में भी दो लाख दिया जा रहा है, अब पहले एक लाख दिया जाता था, यानी पहले के जितना धनराशि दिया जाता था उसको डबल कर दिया गया है। एंड किसको किसको दिया जाता है अब इसके बारे में जानेंगे। विक्रम अवार्ड जो है सीनियर वर्ग को दिया जाता है, जो पिछले पांच वर्षों में राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अच्छा प्रदर्शन किया हो उस खिलाड़ी को दिया जाता है। एंड जो विश्वामित्र अवार्ड है मध्य प्रदेश में वो कोच को दिया जाता है, प्रशिक्षक को दिया जाता है। उस कोच को, प्रशिक्षक को दिया जाता है जिसके खिलाड़ियों ने पिछले पांच वर्षों में राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अच्छा प्रदर्शन किया हो, उस कोच को दिया जाता है। एंड एकलव्य पुरस्कार किसको दिया जाता है? अंडर उन्नीस के युवा वर्ग के खिलाड़ी को। And life time achievement award किसे दिया जाता है? जो खिलाड़ी जीवन प्रयत्न खेल क्षेत्र में योगदान के लिए अपना योगदान दिया हो। एंड प्रभास जोशी अवार्ड यह मलखम्ब के क्षेत्र में दिया जाता है, जो भी मलखम्ब के क्षेत्र में अपना अच्छा प्रदर्शन करता है उसको दिया जाता है प्रभास जोशी अवार्ड। तो दोस्तों, ये था एक छोटा सा वीडियो, लेकिन आपके लिए वेरी वेरी इंफॉर्मेटिव वीडियो है। यहाँ से एक दो क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।
फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।